नमस्कार दोस्तों, fantasy talent hub YouTube channel में आप सभी लोगों का स्वागत है। इस वीडियो में हम कवर करेंगे आरबीजी और टीआरओ के बीच होने वाले आज के दिन के दूसरे टी टेन मैच को। पहला मैच होगा आरबीजी और बीसीसी के बीच में, जिसकी वीडियो हम ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं। पूरे रिकॉर्ड्स मैंने आपको वहां पर दिखा दिए हैं और पहले मैच के बाद में आपको आरबीजी के बहुत हद तक प्लेइंग इलेवन क्लियर हो जाएगी और अच्छे प्लेयर्स भी आपके सामने आ जाएंगे। लेकिन अगर हम टीआरओ के बारे में बात करें तो इसकी पूरी अपडेट आपको इस वीडियो में प्रोवाइड करा दूंगा और साथ ही दोस्तों जो मेरा फाइनल अपडेट है वो मैं आपको Telegram पर दूंगा, क्योंकि Telegram पर ही हम क्लियर कर पाएंगे कि कैसी प्लेइंग इलेवन रहेगी और उसके अकॉर्डिंग हमें किस प्लेयर पर रिस्क लेना और किसके साथ में हम सेफ जा सकते हैं। तो ये सब कुछ मैं आपको Telegram पर बता दूंगा। तो अगर आप लोग Telegram पर नहीं हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको लिंक दिया, उस पर क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो, या फिर आप पहले पिन कमेंट को चेक करें और अगर उससे भी ज्वाइन नहीं कर पा रहे हो तो आप सीधे सर्च कर सकते हो। इसके लिए आपको Telegram पे जाके सीधे लिखना होगा F T H eight double seven, इसका इस्तेमाल करिए और सीधे Telegram पर हमें ज्वाइन कर लीजिए फाइनल अपडेट के लिए। अब बात करें अगर इस मैच के बारे में दोस्तों, मैच खेला जाएगा वही मिलन क्रिकेट ग्राउंड में। आर्टिफिशियल विकेट्स होती हैं तो इतना ज़्यादा कुछ इफेक्ट पड़ता नहीं है मैच पे, लेकिन अगर फिर भी एवरेज स्कोर की बात करें तो सौ के आसपास इस मैदान का एवरेज स्कोर है पहली पारी का, और यहाँ पे सेकंड इनिंग का लगभग नब्बे के आसपास है। मतलब जो भी टीम Toss जीतेगी वो पहले बल्लेबाजी करेगी, उसके ही जीतने के चांसेस थोड़े से ज़्यादा रहेंगे। अब अगर बात की जाए यहाँ पे सबसे पहले टीआरओ टीम के बारे में, टीआरओ जो कि न्यू टीम है, आरबीजी के रिकॉर्ड्स हम पहले भी चेक कर चुके हैं। तो टीआरओ की तरफ से जो पहला नाम है वो कदीर सालेम का है। दोस्तों बहुत हद तक आपको यही प्लेइंग इलेवन मैच में भी देखने मिल जाएगी, लेकिन अगर कोई चेंज होता है, जैसे नॉर्मली टी टेन में बैटिंग ऑर्डर फिक्स नहीं होते हैं, लेकिन फिर भी काफ़ी हद तक अभी पिछले कुछ समय से इन्होंने सुधार किया है अपने मैचेस में और बैटिंग ऑर्डर में ज़्यादा बदलाव करते नहीं है। तो अगर बैटिंग ऑर्डर में कुछ बदलाव होता है तो वो Telegram पे आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे पहला नाम है दोस्तों कदीर सालेम का है, जो कि राइट हैंड बैटिंग करते हैं, साथ में राइट आर्म स्लो गेंदबाज भी हैं। या आप इनका रिसेंट फॉर्म देखें, पिछली नौ पारियों में इन्होंने दो सौ अड़तीस रनों का स्कोर किया और लगभग छब्बीस के एवरेज को मेंटेन किया है। अगर टी टेन के मैचेस में कोई ऐसा प्लेयर जो आपको बीस से पच्चीस रन करके दे रहा है, मतलब वो बड़े हिट लगाएगा, स्वाभाविक सी बात है, और उसके जो पॉइंट्स है लगभग आपको तीस से चालीस के आसपास देखने मिल जाएंगे। तो कदीर सलीम आपकी टीम में जगह बना सकते हैं, पार्ट टाइम गेंदबाजी करते हैं, रेगुलर गेंदबाज नहीं है। इसके बाद अगला नाम है दाऊद शाह का। दाऊद शाह दोस्तों इनका रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा रहा है, ग्यारह पारियों में तीन सौ इक्यानवे रनों का स्कोर किया है। आखिरी जो मैच खेला था उसमें इकतालीस का स्कोर किया था इन्होंने, और आप देख सकते हैं कि लगातार इन्हें विकेट भी मिल रहे हैं। तो कुल मिला के विकेट टेकर गेंदबाज आपको एक मिलता है जो कि आपके लिए ओपन करने आएगा। इन्होंने ग्यारह पारियों में चौदह विकेट निकाले हैं और इनका बासठ हाईएस्ट स्कोर है। इसके बाद मोहम्मद अरसलान शाहिद हैं। दोस्तों इनका अगर हम फॉर्म देखें तो पिछले जो दो तीन मैचेस हैं वहाँ पर लगभग सात विकेट इन्होंने निकाल कर दे दिए। और रही बात बैटिंग की, तो एवरेज बैटिंग कर लेते हैं। अगर आप इनका एवरेज भी देखें तो बाईस के आसपास है और उनचास इनका हाईएस्ट स्कोर है। गेंदबाजी में दस पारियों में इक्कीस विकेट इन्होंने निकाले हैं। लेफ्ट हैंड बैटिंग करते हैं, साथ में लेफ्ट आर्म मीडियम पेसर भी है। इसके बाद अगला नाम है सलमान पाशा का।
सलमान पाशा दोस्तों इन्होंने नौ पारियों में 114 रनों का स्कोर किया है, गेंदबाजी नहीं कर रहे हैं और इनका जो बैटिंग डाउन है नंबर चार पर आपको खेलते हुए नजर आएंगे। अभी हाल फिलहाल में हम ऐसे प्लेयर्स पे ज़्यादा फोकस करेंगे जो कि ऑलराउंडर हैं, जो आपको बैटिंग के साथ में गेंदबाजी भी करके देंगे। अगर उनकी बैटिंग नहीं चलती है तो हम कुछ हद तक उनकी गेंदबाजी पर डिपेंड हो सकते हैं। इसके बाद अगला नाम है शोएब लियाकत का, जो कि नंबर पाँच पर आएंगे। तो इसीलिए दोस्तों मैंने सलमान पाशा की बजाय शोएब लियाकत को ज़्यादा प्रायोरिटी दी है। आप यहाँ पे देख सकते हो कि इन्होंने नौ ओवर की गेंदबाजी, सॉरी नौ पारियों में गेंदबाजी की जिसमें पाँच विकेट निकाले हैं। और रही बात इनकी बैटिंग की तो दोस्तों वो थोड़ी ज़्यादा पुअर है, आठ का एवरेज है, आठ पारियों में तिरसठ रनों का स्कोर किया है। इसके बाद नासिर महमूद हैं, इन्होंने एक पारी में चौदह रनों का स्कोर किया था। शर्जिल अंजुम दोस्तों right hand batting plus right arm fast गेंदबाज हैं, हालांकि बैटिंग डाउन थोड़ा ज़्यादा नीचे है। रही बात बैटिंग की तो चार पारियों में इन्होंने 45 रनों का स्कोर किया है और पांच पारियों में चार विकेट अपनी टीम के लिए निकाले हुए हैं। इसके बाद वाकस मोहम्मद हैं, इन्होंने आठ पारियों में चार विकेट निकाले हैं और दोस्तों ये रेगुलर गेंदबाज हैं, आपको कम से कम एक और मैक्सिमम दो ओवर की गेंदबाजी करके दे सकते हैं। इसके बाद अफरीदी अबिदुल्ला है, इन्होंने सात पारियों में 24 रनों का स्कोर किया है। इतने नीचे हम बैटिंग की उम्मीद करेंगे नहीं तो इनको टीम में रखने का फ़ायदा भी नहीं होगा। इसके बाद वाकर महमूद वाकर अहमद दो पारी दो विकेट हैं और इमरान सिद्दीकी है जिन्होंने लास्ट जो मैच खेला था उसमें दो विकेट निकाले थे और इनके खाते में एक पारी में दो विकेट हैं। इस टीम के अगर इंपॉर्टेंट पिक्स की बात करें जो आपके लिए ज़रूरी हो जाते हैं रिकॉर्ड के अकॉर्डिंग, तो इसमें एक नाम कदीर सालिम, दाऊद शाह, मोहम्मद अरसलान, ये तीन प्लेयर हो गए। इसके बाद दोस्तों यहाँ से आप सरजिल अंजुम पे थोड़ा फोकस कर सकते हो अगर आप डिफरेंशियल पिक के तौर पे जाना चाहते हैं, और गेंदबाजी में वाकस महमूद एक अच्छा पिक है। अब हम यहाँ से बात करते हैं जो दूसरी टीम है आरबीजी के बारे में, तो यहाँ पे पहला नाम मुबस्सिर अमीन है। दोस्तों इन्होंने तेरह पारियों में दो सौ छियासी रनों का स्कोर किया है जिसमें बाईस का एवरेज है। प्योर बैटर है और बैटिंग के लिए जाने जाते हैं और विकेट कीपिंग सेक्शन में मिलेंगे, तो अभी के लिए मुबस्सिर अमीन अगर ओपन करते हैं तो आपकी टीम में कंफर्म पिक है। इसके बाद अगला नाम है दोस्तों एहतशाम जावेद का, इन्होंने तेरह पारियों में दो सौ छत्तीस रन है, कभी कभार गेंदबाजी करते हुए तीन विकेट भी निकाले हैं, चौरासी इनका हाईएस्ट स्कोर है, मतलब बैटिंग में बहुत ज़बरदस्त है। तो एहतेशाम जावेद आपकी टीम में जगह बनाएंगे। फिर है अंसार महमूद। अंसार महमूद लास्ट मैच में चालीस किया था, शतक लगाया हुआ है इन्होंने अपनी पारी में और चार पारियों में दो सौ दो रन इनके खाते में शामिल है जिसमें इक्यावन का एवरेज है। फरहान जावेद की अगर बात की जाए तो इन्होंने आठ पारियों में एक सौ पच्चीस रनों का स्कोर किया है, सोलह का एवरेज है। और रियाम इब्नाना दोस्तों इन्होंने बारह मैचेस खेले हैं, नौ पारियों में चौंसठ रनों का स्कोर है, उनतीस इनका हाईएस्ट स्कोर है। रिजवान ताहिर दोस्तों रिजवान ताहिर अच्छे पिक है, बारह पारियों में दोस्तों पंद्रह रन है, लगभग बीस का एवरेज है इनका, तो आप रिजवान ताहिर पे फोकस कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों अगला नाम है वजीद महमूद का, इन्होंने तीन पारियां खेली हुई हैं जिसमें छः विकेट निकाले हैं। और एहसान अकरम है, इन्होंने अपनी बारह पारियों में चौदह विकेट निकाले हुए हैं। फिर इसके बाद आते हैं ओमान जावेद। ओमान जावेद नौ पारियों में आठ विकेट इनके खाते में शामिल है, साथ में दोस्तों बैटिंग कर लेते हैं, राइट हैंड बैटिंग करते हैं। फिर है वॉकर तौकीर, इन्होंने तीन पारियों में एक विकेट निकाला है, हालांकि इनका सिलेक्शन और परसेंटेज बहुत ज़्यादा है।
अगर आप परसेंटेज के बेसिस पे जाना चाहते हैं तो इन्हें ट्राई कर सकते हो। और इसके बाद लास्ट में है मुख्तार मोहम्मद, तीन पारी नौ विकेट आपके इनके खाते में शामिल है, तीन पारी छः विकेट। अब दोस्तों अगर हम टीम कॉम्बिनेशन की बात करें दोस्तों, बहुत सारे ऐसे प्लेयर हैं जिनका परसेंटेज सिलेक्शन बहुत कम है, लेकिन मेरी नज़रों में वो एक अच्छे पिक है। हालांकि दोस्तों ये स्टार्टिंग के मैचेस है तो पहले जो मैचेस होते हैं उन पे हमें हमेशा की तरह इन्वेस्टमेंट थोड़ा सा कम ही करके चलना है। जो हमारा हाई इन्वेस्टमेंट होगा दोस्तों वो है Real11 एप्लीकेशन पे। तो अगर आप लोगों ने Real11 एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया, जिस पे मैं सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करता हूँ और बहुत सारी विनिंग भी वहीं से करता हूँ मैं अपनी, लगभग मेरी नाइन्टी परसेंट विनिंग आपको Real11 से ही देखने मिलेगी। और आज एक मैं बड़ा वहाँ से विड्रॉल लगाने वाला हूँ लगभग साठ से सत्तर हज़ार का, जो कि मैं आपको Telegram पे शेयर करूँगा। अभी हाल फिलहाल में अगर देखा जाए तो इस टीम में हमारे एम आमीन जगह बनाते हैं, ए जावेद हैं, इसके बाद ए महमूद को हमने टीम में रखा है, कदीर सलीम है, इसके बाद यू जावेद, इसके बाद एस अंजुम, एस लियाकत, दाऊद शाह जो कि मेरे कैप्टन हैं इस टीम के, फिर वहीद महमूद हैं, इसके बाद वॉकर तौकीर और लास्ट में एम असलान शाहिद जो कि मेरे वाइस कैप्टन इस टीम में है। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप लोगों को मेरा वीडियो समझ में आया होगा। बाकी जो मेरा फाइनल अपडेट है वो मैं आपको Telegram पे दे दूंगा, तो अगर आप लोग वहां नहीं हो तो बिना किसी देरी के Telegram पे मेरे साथ बने रहिएगा। आप लोगों से मेरी वहीं फिर मुलाकात होगी जिससे आपको फाइनल अपडेट में मैं आप फ्री में प्रोवाइड करा सकूँ। तो चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय। जय हिंद, जय भारत, जय महाकाल।